मैं Josephine miss Hindi online class में क्लास सेवन के बच्चों का स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे हमारे पाठ्य पुस्तक नवीन पल्लव से पहला पाठ, जिसका शीर्षक है, अब जागो जीवन के प्रभात। इस कविता के कवि हैं जयशंकर प्रसाद। पाठ शुरू करने से पहले हम कवि के जीवन परिचय की चर्चा करेंगे। तो आइए, जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह ईस्वी में काशी में हुआ था। प्रसाद जी की स्कूली शिक्षा कक्षा आठ तक ही हुई थी, परंतु घर पर रहकर इन्होंने अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत इत्यादि भाषाओं का अध्ययन किया। पंद्रह वर्ष की अवस्था में ही इन्होंने काव्य रचना आरंभ कर दी थी। प्रसाद जी श्रेष्ठ कवि, कहानीकार, उपन्यासकार और नाटककार थे। इनकी कविता की प्रसिद्ध पुस्तकें हैं लहर, झरना, आँसू, कामायनी आदि। इनका निधन सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ। कवि कहता है, प्रातः काल सूर्योदय होते ही पूरी सृष्टि में नवजीवन का संचरण होता है। कवि ने इस कविता में जीवन के नवजागरण का संदेश दिया है। कविता की पंक्तियाँ हैं, पहला पद, अब जागो जीवन के प्रभात, वसुधा पर ओस बने बिखरे, हिमकन आँसू जो क्षोभ भरे, उषा बटोरती अरुण गात, अब जागो जीवन के प्रभात। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहता है, अब जागो जीवन के प्रभात। कवि देशवासियों को प्रातः काल जागने को कह रहा है, अर्थात हर दिन हर सुबह एक नई आशा एवं कुछ नया करने का संकल्प लेने के लिए प्रेरित कर रहा है, क्योंकि प्रातः काल होते ही हिमकन के आँसू अर्थात ओस की बूंदें जो बिखरे पड़े हैं, अब सूर्य की किरणें पड़ते ही ओस कण के क्षोभ रूपी आँसू धरा पर विलीन हो रहे हैं, जो खुशी का संकेत दे रहे हैं। उषा भी अरुण गात बटोरती, अर्थात सूर्योदय से पहले उषा काल की जो लालिमा थी वह सूर्योदय होने पर धीरे धीरे समाप्त हो रही है। चारों ओर स्वर्णिम प्रकाश फैल गया है, अतः जीवन के प्रभात जाग जाओ। अब दूसरा पद सुनिए।
तम नयनों की ताराएँ सब मूंद रही किरण दल में हैं अब, चल रहा सुखद या मलयवात, अब जागो जीवन के प्रभात। प्रस्तुत पंक्ति में तम नयनों की ताराएँ अर्थात रात्रि के अंधकार में नयन रूपी ताराएँ सूर्योदय होते ही अपनी आँखें मूंद रही हैं। अब सुखद मलयवात अर्थात मलय पर्वत से बहने वाली शीतल हवा बहने लगी है। पूरी सृष्टि उल्लासित होकर हंसने लगी है और प्रभात मनमोहक लगने लगी है। अतः जीवन के प्रभात जाग जाओ, क्योंकि आपके लिए नई उमंग, स्फूर्ति एवं आशा अंगड़ाई ले रही है। अब तीसरा पद सुनिए। रजनी की लाश समेटो तो, कलरव से उठकर भेटो तो, अरुणाचल में चल रही बात, अब जागो जीवन के प्रभात। प्रस्तुत पंक्ति रजनी की लाश समेटो तो, कलरव से उठकर भेटो तो से कवि का तात्पर्य है कि रात निंद्रा रूपी लाज को त्याग कर प्रकृति की मधुर ध्वनि, पक्षियों की चहचहाट, भंवरों का गूंजन, नदियों की कलकल करती कलरव अपने में समेट लो, क्योंकि सूर्योदय के प्रदेश अर्थात पूर्व दिशा में शीतल मंद और सुगंध हवा बह रही है, मानो सारी सृष्टि खिल उठी है आपके स्वागत में। अतः जीवन के प्रभात जाग जाओ। तो इस तरह कवि इस कविता के माध्यम से देशवासियों को जागृत होने का उद्बोधन कर रहा है। बच्चों, आज के लिए इतना ही। आप कविता की पंक्तियाँ याद कर लिखने का अभ्यास जरूर करें। धन्यवाद। घर पर रहें, सुरक्षित रहें।